हेलो एवरीवन, ये system analysis and design का फोर्टीन्थ वीडियो लेक्चर है। इससे पहले हम लोगों ने sdlc के बारे में और उसके फेजेस के बारे में पढ़ा था। उसमें हमने sdlc models, जिसमें से वाटरफॉल मॉडल और इटरेटिव मॉडल को कवर किया था। इस वीडियो में हम जो पढ़ने वाले हैं वो है Prototype Model, कि Prototype Model होता क्या है, उसमें फेजेस कौन-कौन से होते हैं, when to use यानी कि इसको कब यूज़ करना है, इसके Advantages और इसके Disadvantages. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Prototype Model होता क्या है। Prototype model is a software development model in which a prototype, that is an early sample of the final product, is built and evaluated and then rework is done on it as per client requirements until a final acceptable product is achieved. It means कि Prototype Model एक ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट मॉडल है जिसमें हम एक छोटा सा प्रोटोटाइप बनाते हैं, जिसे आप कह सकते हैं एक सैंपल फाइनल प्रोडक्ट का, यानी कि एट the and जो हमारा आउटपुट होगा उसका एक अर्ली सैंपल बना लेना कि शुरुआत में देखिए कुछ हद तक आपका प्रोजेक्ट ऐसा दिखेगा, ठीक है, या एक यूज़र को ओवरव्यू दे देना कि देखिए आप जो भी चीज़ें चाह रहे हैं क्या वो ऐसी है, ठीक है, उसको दिखा देते हैं। उसके बाद वो इवेल्युएट करता है, वो देखता है, उसको समझता है, फिर इसके हिसाब से वो उसमें चीज़ें एडअप कराता है या अपनी रिक्वायरमेंट्स को और अच्छे से बताता है, जो भी सजेशंस वो देना चाहता है वो देता है। फिर उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से रीवर्क किया जाता है प्रोजेक्ट पर। और ये चीज़ कब तक होती है? Until a final accepted product is achieved. जब तक जो फाइनली प्रोडक्ट है, हम जो भी चाह रहे हैं या कस्टमर जो भी चाह रहा है वो अचीव ना हो जाए, वो बन के तैयार ना हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है a prototype is a working model of software with some limited functionality, यानी कि प्रोटोटाइप एक वर्किंग मॉडल होता है, वो सिर्फ वर्चुअली एग्जिस्ट नहीं करता और साथ ही साथ इसके अंदर बहुत सारी फंक्शनैलिटीज भी होती हैं, ठीक है, जिसको आप चला सकते हो, चेक कर सकते हो और उसके हिसाब से रिव्यू भी दे सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है a prototype does not always holds the exact logic used in the actual software application. कोई ज़रूरी नहीं है कि जो प्रोटोटाइप हम आपको दिखा रहे हों उसमें एग्जैक्ट लॉजिक हो जो भी हम एक्चुअली सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन बनाने वाले हैं। यानी कि हो सकता है आपने प्रोजेक्ट किसी और टॉपिक पे मांगा हो, लेकिन हम उससे मिलती जुलती किसी सिमिलर चीज़ का प्रोटोटाइप जो हमारे पास पहले से पड़ा है वो हम दिखा दें आपको, ठीक है। तो इससे आपको एक आइडिया तो मिल जाएगा ना कि चीज़ जो आप चाह रहे हैं वो कैसी दिखेगी या कैसी होगी। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है it helps to get valuable feedback from the customer and helps software designer and developers to understand about what exactly is expected from the product under development. It means कि Prototype Model की हेल्प से हम फीडबैक को जल्दी से जल्दी गेन कर सकते हैं कस्टमर के, और उसके अलावा ये हेल्प करता है डिज़ाइनर्स या डेवलपर्स की टीम को कि वो समझ सके कि जो हमारा क्लाइंट है उसकी आखिर एक्सपेक्टेशंस क्या हैं अपने सॉफ्टवेयर को लेकर, जो भी हम उसके लिए बना रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे फेजेस ऑफ Prototype Model, जिससे हमें ये समझ में आ जाए कि ये काम किस तरीके से करता है। तो ऑब्वियस सी बात है, पहला है रिक्वायरमेंट गैदरिंग, क्लाइंट की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको गैदर करना। उसके बाद हम उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिज़ाइनिंग करना शुरू करते हैं। डिज़ाइनिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस नहीं होता है, बल्कि हम यहाँ पे क्विक डिज़ाइन करते हैं, जल्दी से जल्दी डिज़ाइन को पूरा करते हैं। इसके बाद हम एक प्रोटोटाइप को बनाना शुरू करते हैं, यानी कि एक छोटा सा सैंपल बना लेते हैं जल्दी से जल्दी कोशिश करके कि उसका जो भी फाइनल आउटपुट है प्रोजेक्ट का वो शुरुआती फेज़ में कैसा दिखेगा वो हम उसको दिखाते हैं।
फिर क्या होता है, क्लाइंट इवैल्यूएशन होता है, ठीक है। क्लाइंट इवैल्यूएशन में जो क्लाइंट होता है वो उसको देखता है, समझता है, फिर उसके हिसाब से वो अपने रिव्यू देता है कि हाँ जो प्रोटोटाइप आपने लाया है उसमें ये चीज़ अच्छी है या ये चीज़ की कमी है, आप उसको ऐड अप करो। अब क्लाइंट इवैल्यूएशन के बाद होता है रिव्यू एंड रिफाइन, यानी कि उसको रिव्यू करना कि हाँ इसमें ये चीज़ों की कमी है, और उसके बाद उसको रिफाइन करना यानी कि उसको और बेहतर करना, ठीक है। प्रोटोटाइप में क्या किया जाता है और बहुत सारे फंक्शनैलिटीज़ जो भी कस्टमर चाह रहा है, ठीक है, जो भी इवैल्यूएशन के टाइम पे उसने बताया है उसके हिसाब से उसमें एडअप की जाती है। उसके बाद इन सभी चीज़ों को नोटिस करने के बाद एक नई डिज़ाइन को तैयार किया जाता है। नई डिज़ाइन को तैयार करने के बाद एक नेक्स्ट प्रोटोटाइप हम बनाते हैं और उस प्रोटोटाइप को बनाने के बाद इवैल्यूएशन के लिए फिर भेजा जाता है कि क्लाइंट देख ले कि हाँ वो जो भी चीज़ें चाह रहा है क्या अब सही है या नहीं। अगर नहीं होती है तो फिर से रिव्यू किया जाता है, फिर डिज़ाइन बनाते हैं, फिर प्रोटोटाइप करते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें रिपीट होती रहती है अनटिल क्लाइंट इवैल्यूएशन में हम पास ना हो जाएं। और जब क्लाइंट इवैल्यूएशन में हम पास हो जाते हैं यानी कि क्लाइंट को लास्ट प्रोटोटाइप पसंद आता है, फिर उसे डिप्लॉय कर देते हैं हम, ठीक है, यानी कि मार्केट में उतार देते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो Prototype Model होता है वो काम करता है, यानी कि प्रोटोटाइप में हम कोडिंग वगैरह भी करते हैं। आप ये मत सोचिएगा इसमें कि जो डिज़ाइन हम बनाते हैं उसी को प्रेजेंट कर देते हैं, बल्कि इसमें कोडिंग करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं when to use, इसको यूज़ कब करना है। तो पहला पॉइंट कह रहा है when requirements are not clear, यानी कि जो क्लाइंट है हमारा उसकी जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं प्रोजेक्ट को लेकर वो क्लियर नहीं है, ठीक है, वो अभी घट बढ़ सकती हैं, तो इस केस में Prototype Model को यूज़ करना बेहतर है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है mid to large project size, यानी कि जो प्रोजेक्ट का साइज है हमारा वो मीडियम टू लार्ज होना चाहिए, बहुत छोटा नहीं होना चाहिए प्रोजेक्ट और बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए, मीडियम टू लार्ज के बीच में रहना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है client can communicate without delays, और ख़ास करके तब जब क्लाइंट हमारा जो भी है वो बिना डिले के कम्युनिकेट कर सके, क्योंकि हमें उसे बार बार प्रोटोटाइप को दिखाकर रिव्यू लेना होता है। तो Prototype Model में क्लाइंट और जो हमारा डेवलपर होता है उनके बीच में कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, यानी कि बिना किसी डिले के हम आराम से उसको प्रोटोटाइप दिखा दें और वो रिव्यू दे सके, टाइम दे सके अपना। और अगर वो टाइम नहीं दे पाएगा या प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा बड़ा होता है तब Prototype Model को नहीं यूज़ किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके एडवांटेजेस के बारे में। तो पहला पॉइंट कह रहा है client feedback is received quickly which speeds up the development process, यानी कि जो क्लाइंट का फीडबैक है वो हमें जल्दी मिल जाता है Prototype Model में, और इससे जो हमारी डेवलपमेंट की स्पीड होती है, काम करने की जो तेज़ी होती है वो बढ़ जाती है। अब ऑब्वियस सी बात है कि जो कस्टमर है हमारा अगर हमें अच्छे से रिव्यू दे रहा है, फीडबैक वगैरह सही से दे रहा है, तो हमें ये समझ में आता रहेगा ना हमारा काम सही है या नहीं सही है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है developed prototypes can be used later for any similar projects. अब ऑब्वियस सी बात है जो प्रोटोटाइप्स हम बनाएंगे उनको डिलीट थोड़ी कर देंगे या उनको उठा के फेंक थोड़ी देंगे, जो प्रोटोटाइप्स बने हुए हैं उनको सिमिलर प्रोजेक्ट्स में हम यूज़ कर सकते हैं, दिखा सकते हैं जो हमारे कस्टमर्स होंगे उनको। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है missing functionalities and errors can be detected early, यानी कि जब हम प्रोटोटाइप बनाते हैं तो किन फंक्शनैलिटीज़ की कमी होगी आगे चल के या क्या एरर्स हम फेस करने वाले हैं वो हमें पहले से ही धीरे धीरे अंदाज़ा होने लगता है। तो हम करते क्या है कि पहले से ही उन चीज़ों के लिए तैयार रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है software designers and developers understand about what exactly is expected from the product. It means कि प्रोटोटाइपिंग की हेल्प से उन्हें ये चीज़ समझ में आ जाती है कि जो हमारा क्लाइंट है वो अपने सॉफ्टवेयर के साथ किस तरह की एक्सपेक्टेशंस को लेकर बैठा हुआ है। अब हम बात करते हैं इसके Disadvantages की। तो पहला पॉइंट कह रहा है prototyping may be a slower and time taking process. Prototyping असल में एक स्लोअर और टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। जो फ्रेशर्स होते हैं या जो एक्सपीरियंस नहीं होते हैं डेवलपर्स, उन्हें प्रोटोटाइप बनाने में या Prototype Model को फॉलो करने में बहुत दिक्कत होती है। Next, risky for fresh developers. जैसा कि अभी हमने कहा, जो फ्रेश डेवलपर्स होते हैं, जो बिगिनर्स होते हैं, उनके लिए ये मॉडल को यूज़ करना बहुत रिस्की है, उन्हें ये मॉडल असल में यूज़ करना ही नहीं चाहिए। Next, poor documentation due to changes in the requirements. जो डॉक्यूमेंटेशन होता है, जो सॉफ्टवेयर का पूरा डॉक्यूमेंटेशन तैयार किया जाता है कि उसमें क्या फीचर्स हैं, क्या लैंग्वेज यूज़ हुई है या क्या कलर स्कीम्स वगैरह हैं, तो वो सारी चीज़ों का एक डॉक्यूमेंटेशन बनता है। तो इसमें डॉक्यूमेंटेशन बनाने में बहुत दिक्कत होती है क्योंकि इसमें जो रिक्वायरमेंट्स होती है वो बार बार चेंज होती रहती है। Next, regular meetings are vital to keep the project on time. यानी कि जो भी टाइम फिक्स्ड है मीटिंग का उस पर मिलना ज़रूरी है, वरना प्रोजेक्ट टाइम पे कंप्लीट नहीं हो पाएगा और डेवलपमेंट में टाइम बढ़ जाएगा।